नमस्कार student, Guruji Uttarakhandi YouTube channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। स्टूडेंट, जैसा आप सभी को पता है कि जो उत्तराखंड पुलिस में आपके कांस्टेबल की थी, उनकी आपके जो फिजिकल एग्ज़ाम है वो आपका 15 मई से शुरू होने जा रहा है। तो आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि आपका जो रिपोर्टिंग टाइम है या रिपोर्टिंग जो डेट है वो आपका किस दिन होगी, आपका एग्ज़ाम सेंटर कहाँ पे पड़ेगा, क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स आपको ले जाने हैं उस दिन, और आपका एडमिट कार्ड आ चुका है नहीं आ चुका है, और जो आपकी प्रोसेस है वो आपकी प्रोसेस किस तरीके से रहेगी, क्योंकि ये वही आपका पहला लेवल है कि अगर आप इसी को पार नहीं कर पाए तो जो आपका इतने सालों का सपना था वो आपका टूट सकता है। तो आपको पूरी प्रोसेस पता होनी चाहिए, आपको डॉक्यूमेंट्स पता होने चाहिए। तो सबसे पहले मैं आपको जो रिपोर्टिंग टाइम है वो रिपोर्टिंग टाइम मैं बता दूं कि आपका जो रिपोर्टिंग टाइम है वह सुबह साढ़े सात बजे है। कितना है? सुबह साढ़े सात बजे। और अगर हम बात करें आपके एग्ज़ाम सेंटर की और जो रिपोर्टिंग आपकी डेट है, रिपोर्टिंग डेट और जो एग्ज़ाम सेंटर है वो आपको जो आपका एडमिट कार्ड आएगा उस एडमिट कार्ड में आपको पता लगेगा। ठीक है, तो आप लोगों ने एडमिट कार्ड डाउनलोड कर लिए होंगे ऐसा मेरी आशा है, क्योंकि आपको जो एडमिट कार्ड है वो जब आप UKSSSC की ऑफिशियल वेबसाइट पे जाएंगे तो वहाँ पे आपको ये लिंक दिखाई देगा, पदनाम पुलिस आरक्षी के शारीरिक नापजोख और दक्षता परीक्षा हेतु एडमिट कार्ड। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो इस पर क्लिक करने के बाद आपका इस तरीके का आपका पेज खुल के आएगा, जहां पर आपको जो आपका एडवर्टीजमेंट है, मोबाइल नंबर है, या आपको अपना नाम लिखना है, फादर नेम लिखना है, फिर आपको डेट ऑफ बर्थ लिखना है, उसके बाद उसको सबमिट कर देना है। तो वहाँ से आपका जो है वो आपको एडमिट कार्ड मिल जाएगा और उस एडमिट कार्ड में आपको जो ये सारी डिटेल्स हैं कि आपका जो रिपोर्टिंग टाइम है, रिपोर्टिंग डेट है और एग्ज़ाम सेंटर जो है वो आपका कहाँ पे पड़ रहा है, तो ये आपको पता लग जाएगा। अब हल्का सा मैं आपको बता दूं कि आपको उस दिन क्या-क्या ले जाने हैं, जो डॉक्यूमेंट्स आपको हैं, ठीक है, जो आपको डॉक्यूमेंट्स ले जाने हैं वो कौन-कौन से ले जाने हैं। एक, जो शारीरिक दक्षता के लिए आपको एक तो फोटो युक्त पहचान पत्र ले जाना है, कोई भी अपनी आइडेंटिटी कार्ड। इसके लिए सबसे बढ़िया आपका क्या रहता है, सबसे बढ़िया आपका आधार कार्ड रहता है। हालांकि और भी आपके होते हैं, लेकिन मैं समझता हूं कि आप सभी के पास अपना अपना आधार कार्ड होगा, तो आप आधार कार्ड ले जाएं, फोटो कॉपी भी ले जाएं और साथ में आप ओरिजिनल भी ले जाएं, दोनों चीज़ आप ले जाएं, ओरिजिनल भी ले जाएं और एक फोटो कॉपी भी आप करके ले जाएं। साथ में जो आपका प्रवेश पत्र है यानी एडमिट कार्ड है, उस एडमिट कार्ड को आपको ले जाएं। दो फोटोग्राफ आप अपनी ले जाएं, पासपोर्ट साइज जो फोटोग्राफ होती है, ठीक है, पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ आपकी होती है, इसमें आपकी जो ऐसा कुछ लिखा नहीं है तो आप कलर फोटोग्राफ ले जाएं। और अगर अच्छा होगा कि आपका जो बैकग्राउंड है वो बैकग्राउंड थोड़ा सा आपका क्लियर हो, मतलब आपका एक प्लेन बैकग्राउंड हो। हालांकि ऐसा कोई यहाँ पे कंपलसरी नहीं है, लेकिन आपको दो फोटोग्राफ ले जानी है। और आप क्या कीजिए, जो आपके नज़दीक में फोटोग्राफर की दुकान है वहाँ से आप इसको खिंचवा के अपने पास रख सकते हैं। और मैं तो चाहूँगा कि आप दो से अधिक ले जाएं, ताकि वहाँ पर आपका अगर कभी हो जाता है कि मिस हो जाती है तो फिर आप क्या करेंगे, तो आप अधिक ले जाएं। साथ में आपको जो आयु सीमा, जो आपकी एज लिमिट है, उसके लिए आपका जो हाई स्कूल का जैसे सर्टिफिकेट आपका मान्य होता है, इंटरमीडिएट का जो आपका है वो आप ले जाएँ।
आयु सीमा के लिए। फिर आपको अगर कोई जो छूट संबंधी आपके जो प्रमाण पत्र हैं, चाहे जाति प्रमाण पत्र हो या आपका जो पर्वतीय क्षेत्र से संबंधित प्रमाण पत्र हो, वो आपको ले जाना उस दिन आपको ज़रूरी है, वो दिखाना आपको अनिवार्य होगा। साथ में आपको जो होमगार्ड की अगर सेवा आपने की है, होमगार्ड सेवा का प्रमाण पत्र आपको ले जाना ज़रूरी होगा। उसी के आधार पर आपको छूट अनुमन्य होगी। तो आपको इतने जो सारे डॉक्यूमेंट्स हैं वो डॉक्यूमेंट्स आपको ले जाने हैं। एक आप आधार कार्ड ले जाइएगा फोटोयुक्त पहचान पत्र के लिए, हालांकि आप कुछ और भी ले जा सकते हैं। एडमिट कार्ड ले जाएं, फोटोग्राफ ले जाएं, जितने भी आपके अदर जो सर्टिफिकेट्स हैं एज से रिलेटेड, नापजोख में छूट संबंधी जाति प्रमाण पत्र है, वो सब कुछ आपको उस दिन ले जाना है। और साथ में ओरिजिनल आप ले जाइएगा, फोटो कॉपी भी एक आप ले जाइएगा। साथ में मैं आपको बता दूं कि ये बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अगर आप इस परीक्षा में जिस भी लेवल पे, जिस भी स्तर पर आप इनएलिजिबल घोषित होंगे, फिर आप उसके बाद आगे की जो परीक्षा है वो आप नहीं दे पाएंगे। जैसे हम बात करें क्रिकेट बॉल थ्रो की, हाई जंप, लॉन्ग जंप, तो वो आपको वहाँ पे जो चीज़ें हैं वो आपको बहुत समझनी जरूरी है, ठीक है। तो अब ये आपका कब से शुरू होना है, जैसा मैंने आपको बताया, जो आपकी शारीरिक नापजोख और शारीरिक दक्षता परीक्षा है ये आपका 15 मई 2022 से शुरू होगी 10 जिलों में। कितने जिलों में? 10 जिलों में आपका जो है ये शुरू होगी। लेकिन जो आपका उत्तरकाशी है, रुद्रप्रयाग है और चमोली है, इन तीन जिलों में आपका ये एक महीने बाद 15 जून 2022 से प्रारंभ की जाएगी। ये आपका किसके लिए है? जो आपका कांस्टेबल की आई थी, पीएसी, आईआरबी के लिए, और फायरमैन के जो आपके कुल 1521 पोस्टें थी उनके लिए ये आपका एग्जाम जो है, ये एग्जाम आपका हो रहा है, ठीक है। तो आपको जो अभी जो भी आपके उत्तरकाशी, रुद्रप्रयाग और चमोली जिले के अलावा जो स्टूडेंट हैं उनकी फिजिकल जो है, उनकी फिजिकल पेपर आपका अभी जो है वो शुरू हो जाएगा, ठीक है। यहाँ कहाँ कहाँ पर होंगे आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो आपका जो एडमिट कार्ड है, आपको एडमिट कार्ड में समस्त जो जानकारी है वो आपको यह जो है पूरी मिल जाएगी, आप नहीं तो यहाँ पर भी देख सकते हैं। साथ में पर डे जो है वो कितने कैंडिडेट्स का आपका होगा, 400 जो कैंडिडेट्स है उनका यहाँ पे शारीरिक नापजोख और शारीरिक दक्षता परीक्षा आपकी होगी, ठीक है। चंपावत जिले में कुछ दिन आपकी नहीं होगी, 29 से लेके 31 मई तक चुनाव के बारे में, और जो आपका 3 जून को है, 4 दिन जो यह परीक्षण है 29, 30, 31 और 3 तारीख को यह परीक्षण आपका चंपावत जिले के स्टूडेंट्स के लिए आपका नहीं होगा, ठीक है। अब इसमें आपका किस किस तरीके से होना है, ठीक है। तो सबसे पहले आपकी शारीरिक अर्हताएं चेक की जाएंगी, जिसमें आपकी जो हाइट है, ठीक है, हाइट में अगर हम बात करें तो जो सामान्य, अन्य पिछड़ा वर्ग और अनुसूचित जाति के लिए आपका कितना है, 165 सेंटीमीटर है। पर्वतीय क्षेत्रों के लिए स्टूडेंट के लिए कितना है, 160 है, और अनुसूचित जनजाति के लिए आपका कितना है, 157।
78.5 सेंटीमीटर है, ठीक है। सीने की जो नाप है उसमें आपका बिना फुलाए 78.8 और फुलाने पर 83.8, ये सामान्य अन्य पिछड़ा वर्ग और अनुसूचित जाति के लिए है। ऐसी पर्वतीय क्षेत्र के लिए आपका क्या है 76.3 और 81.3 सेंटीमीटर आपका क्या है सीने की माप, मतलब मिनिमम आपका कितना है 5 सेंटीमीटर फुलाव आवश्यक है। स्टूडेंट मैं आपको बता दूं कि आपने इससे पहले हमारे जो बहुत सारे वीडियोस थे जहाँ पे हमने बहुत सारे जो एक्सपर्ट थे उनके साथ मिलकर आपकी वीडियोस बनाए थे, आप लोगों ने उनको सराहा था, एक बार आप उनको दोबारा से देख सकते हैं, ठीक है। पर्वतीय क्षेत्र का जो आपका निर्धारण है वो कैसे किया जाएगा आप यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है। जैसे देहरादून का जो पूरा चकराता तहसील है, राजपुर का ऊंचाई से ऊपर ऊपर गंगा, जो आपका पूरा का पूरा यहाँ पर आप देख रहे होंगे, ठीक है। नैनीताल, गढ़वाल, कोटद्वार, इन सभी का ऊपर का जो क्षेत्र है वो सब के सब आपके किस में आएंगे, पर्वतीय क्षेत्र में आएंगे। इसी के बाद जितने भी आपका वो है जैसे नौ जनपद जो है बागेश्वर, रुद्रप्रयाग, चंपावत, इनका संपूर्ण भाग पूरा किसमें माना जाएगा, पर्वतीय क्षेत्र में ही आपका माना जाएगा। शारीरिक दक्षता में आपको क्या ध्यान देना है कि आपको लेवल वाइज चलना है। सबसे पहले आपका क्या होगा, सबसे पहले आपका क्रिकेट बॉल थ्रो होगा, ठीक है। और मिनिमम 50% मार्क्स लाना आपका कंपलसरी है, यानी अगर हम केवल क्रिकेट बॉल थ्रो के एग्जांपल से समझें तो मिनिमम 50 मीटर तो आपको फेंकना ही फेंकना है। आपने हमारी 70 मीटर वाली वीडियो जरूर देखी होगी, अगर नहीं देखी है तो आप उसको एक बार देख लें, ठीक है। तो 50 मीटर आपको मिनिमम फेंकना ही है और जिस भी लेवल से आप बाहर हो गए, जिस भी लेवल में आप फेल हो गए, वहीं से आप क्या हो जाएंगे, अयोग्य घोषित कर दिए जाएंगे। क्रिकेट बॉल थ्रो, फिर आपका लंबी कूद, ये भी 20 मार्क्स का है, क्रिकेट बॉल थ्रो आपका 20 मार्क्स का है। फिर थर्ड नंबर पे आपका जो चिनअप आएगा, ठीक है, उस चिनअप में आपका आएगा। फिर उसके बाद जो फोर्थ नंबर पे आपका बनेगा वो बैठक, दंड बैठक जिसको हम बोलते हैं, पहले बैठक, फिर आपके दंड जो हैं वो आपको कितने मिनट में कितने लगाने हैं, ये डिटेल में हमने पहले आपकी वीडियोस बनाई हुई हैं। फिर लास्ट में आपकी जो है वो दौड़ होगी। तो एक एक लेवल करके आपको 5 लेवल जो हैं यहाँ पे पार करने हैं। उससे पहले जो आपको है वो आपको अपनी हाइट और चेस्ट वगैरह आपको मेज़र करवानी है। तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि आपको तैयारी सभी की करनी है, क्योंकि एक में भी आप बाहर हो गए तो आप पूरी तरीके से क्या हो जाएंगे, इस एग्जाम से आप बाहर हो जाएंगे। सिमिलरली अगर हम बात करते हैं जो फायरमैन का है, तो फायरमैन के भी आप देख सकते हैं। इसके लिए नहीं तो आप जो है हमारे यहाँ पे जो नीचे लिंक दिया हुआ है वहाँ पर आप देख सकते हैं क्या क्या होना ज़रूरी है। जैसा कि हमने पहले भी एक वीडियो बनाई हुई थी कि 45 किलोग्राम वजन जो है वो हम किस तरीके से मेंटेन कर सकते हैं गर्ल्स के लिए, वो आप देख सकते हैं। और यहाँ पर आपको आपकी स्क्रीन पर सभी जो पूरा डिटेल में यहाँ पर दिख रहा होगा, आप वो जो है वो सारी चीज़ें यहाँ पर देख सकते हैं। तो इस तरीके से आपको जो पूरा का पूरा स्टूडेंट यहाँ पे तैयारी करनी है, वो जो तैयारी है वो तैयारी आप यहाँ पे कर सकते हैं। तो स्टूडेंट आज के इस वीडियो में अभी इतना ही। आपको मुझे आशा है कि आपको अब समझ में आ गया होगा कि आपको किस तरीके से जो पूरी प्रोसेस है, आपको सब कुछ किस तरीके से किस दिन रिपोर्टिंग टाइम है वो आप एडमिट कार्ड से आप देख सकते हैं। तो हमारी टीम की तरफ से आप सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं, आप इसमें सफल हों, बहुत जल्दी हमें आप उत्तराखंड पुलिस में सेवारत दिखें।
ऐसी ही हम कामना करते हैं, मेहनत कीजिए। और भी अगर आप इसके रिटर्न एग्जाम के लिए तैयारी करना चाहते हैं तो आप हमारी ऐप Vedashree Learning ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं, वहाँ पर हमारा इसका रिटर्न का कोर्स आपका चल रहा है। तो हम मिलते हैं फिर आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय भारत, जय Uttarakhand.